नमस्कार दोस्तों, तो स्टार्ट करते हैं अपना जो नया टॉपिक है। एक्चुअली वो नया टॉपिक नहीं है, कंटिन्यूटी है। तो हमने लास्ट जो हमारा कुछ सात आठ लेसन थे उसमें हमने देखा था features of parliamentary form of government, जिसमें हमने डबल मेंबरशिप देखी थी। इसके साथ साथ ये देखा था कि जो मेंबरशिप होती है वो हमारे लिए बहुत ज्यादा रिक्वायर्ड होती है, आ, मतलब इम्पोर्टेंट, एसेंशियल है। अगर आपको कोई भी मिनिस्टर बनना है तो उसके लिए आपको लोकसभा या Rajya Sabha for the case of centre और लेजिस्लेटिव असेंबली या legislative council for the case of state assembly. तो अगर आपको वहां मिनिस्टर बनना है तो उसके लिए आपको एसेंशियल है कि आपको छह महीने के अंदर अंदर मेंबर होना होगा किसी भी हाउस का, ठीक है। और अगर आप मेंबर नहीं होते हो फिर भी आपको अपॉइंट किया जा सकता है मिनिस्टर के लिए, पर छह महीने के अंदर फिर आपको मिनिस्टर मतलब मेंबरशिप किसी भी हाउस की लेनी होगी, ठीक है। उसके एग्जाम्पल देखे थे कि किस तरह से जो अरुण जेटली थे वो फाइनेंस मिनिस्टर बने थे, पर उस समय वो मेंबर नहीं थे हाउस के। योगी आदित्यनाथ जो कि यूपी के सी एम बने उस समय वो भी किसी हाउस के मेंबर नहीं थे, ठीक है। तो इस तरह से हमने रियल एग्जीक्यूटिव, नॉमिनल एग्जीक्यूटिव होने चाहिए पार्लियामेंट्री सिस्टम में, दोनों अलग अलग होते हैं। सेपरेशन ऑफ पावर होती है, मतलब सेपरेशन ऑफ पावर नहीं होती, फ्यूजन ऑफ पावर होती है, यानी कि लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव हैंड इन हैंड काम करते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज हमने देखी थी। अब हम देखते हैं कि हमारे पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो कि हमारे देश के अंदर है, तो अगर क्वेश्चन आता है तो हम कुछ ऐसे पॉइंट्स बताएंगे ना जिससे कि हाँ ये पॉइंट्स थे, ये वैलिड पॉइंट्स हैं, इसकी वजह से हमने पार्लियामेंट्री सिस्टम अपने देश के अंदर इंप्लीमेंट किया है। तो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के जो मतलब बेनिफिट्स हैं, मेरिट्स हैं, वो क्या है। तो सबसे पहले है harmony between legislature and executive. तो मैंने आपको बताया था उस कल, मतलब उसमें एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताया था कि जिस तरह से एक बड़ा सर्किल था, इस बड़े सर्किल के अंदर फिर कई सारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे और उसके अंदर एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर थी और उसके अंदर कैबिनेट थी, ठीक है। और ये लोग जो थे इनके पास डबल मेंबरशिप थी, लेजिस्लेचर भी थे ये, साथ साथ एग्जीक्यूटिव भी थे। तो यानी कि जो फैसला ले रहा है, जो पॉलिसी बना रहा है, जो भी कोई नया एक्ट को कमीशन कर रहा है या फिर किसी एक्ट जो पहले से चलता आ रहा है उसको खत्म कर रहा है, ओमिशन कर रहा है, तो वो सब किसके लिए रिस्पॉन्सिबल था? पूरी लोकसभा के लिए, ठीक है, और साथ ही साथ पूरे पार्लियामेंट के लिए था। तो लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव दोनों एक साथ काम कर रहे हैं, यानी हारमोनियसली वो वर्क कर रहे हैं। Executive is also a legislature, cabinet, council of ministers जो है वो एग्जीक्यूटिव है, साथ ही साथ लेजिस्लेचर है, ठीक है। तो इस वजह से वो चीजों को एक जिम्मेदारी के तौर पे कर रहे हैं कि उनको हक दिया गया है लेजिस्लेचर के द्वारा, और अगर वो ऐसा नहीं करेंगे, मतलब ऐसा नहीं करेंगे तो फिर उनको और कई सारे तरीके हैं जो जिस तरीके से उनको हटाया जा सकता है, जैसे नो कॉन्फिडेंस मोशन हो गया, ठीक। तो इसलिए वो हारमोनियसली वर्क करते हैं लेजिस्लेचर एंड एग्जीक्यूटिव, ठीक है। तो ये एक सबसे बेनिफिट है इसका, एक मेरिट है। दूसरा है रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट। तो हमारी जो गवर्नमेंट होगी ना उसमें अकाउंटेबिलिटी होगी, ठीक। अकाउंटेबिलिटी का मतलब होता है, अकाउंटेबिलिटी मतलब कि आप डायरेक्शन भी दे सकते हो और साथ साथ अगर आपने डायरेक्शन को फॉलो नहीं किया तो आप पनिशमेंट भी दे सकते हो, जैसे टीचर है, वो टीचर बच्चे को डायरेक्शन दे सकता है, है ना, पर पनिशमेंट नहीं दे सकता। पनिशमेंट क्यों नहीं दे सकता? पनिशमेंट देगा तो बच्चा उससे रूठ जाएगा, परेशान हो जाएगा, या फिर मतलब पनिशमेंट का मतलब मार नहीं सकता, पीट नहीं सकता उसको, वरना वो बोलने लगेगा और बच्चा उससे अलग हो जाएगा। पर यही अगर हमारे पेरेंट्स हैं, वो हमें सिखाएंगे भी, देखो सुबह उठ के सबसे पहले मतलब नहाना धोना चाहिए, ब्रश करना चाहिए, उसके बाद खाना चाहिए। और अगर हम ऐसे नहीं करेंगे, उठते ही खाना शुरू कर दिया, ब्रश वगैरह नहीं करा, तो मम्मी पिता जो है वो गाल पे पिटाई भी कर सकते हैं, मार सकते हैं, उनके पास हक है। तो ये दोनों काम है उनके पास, डायरेक्शन भी और पनिशमेंट दोनों दे सकते हैं। तो ये होता है अकाउंटेबिलिटी। तो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में अकाउंटेबिलिटी होती है, तभी वो इसलिए रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट होती है। इन्होंने अगर सही से काम नहीं किया, अगर इनका काम पसंद नहीं आया, तो नो कॉन्फिडेंस मोशन आएगा और उसकी वजह से काउंसिल ऑफ मिनिस्टर फॉल कर जाएगा, ठीक है, रिमूव कर सकते हैं उनको। इसके अलावा नो कॉन्फिडेंस मोशन के अलावा एडजॉर्नमेंट मोशन है, अगर कोई बहुत जरूरी एकदम सडनली किसी टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करना है। इसके अलावा क्वेश्चन our है, उसमें क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि आपने जो पॉलिसी लेके आए हो उसका पब्लिक के ऊपर क्या गलत प्रभाव पड़ रहा है, अच्छा प्रभाव पड़ रहा है और इसके रेपरकशन क्या है। तो ये सारी चीजें हैं जो कि उनको रिस्पॉन्सिबल बनाती है, जिम्मेदार बनाती है। हम्म तो इस सब से हम कह सकते हैं कि जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है वो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट भी है। तो ये थे हमारे दो मेरिट्स। अब अगले दो मेरिट्स नेक्स्ट लेसन में।